तो आज हम फिर न्यू टोपिक के साथ आए हैं और इस वीडियो में वो सीखेंगे एक और नेट्रल नमबर्स क्या होते हैं और नमबर्स क्या होते हैं यह दोनों इस वीडियो में सीखेंगे आते हैं नेट्रल नमबर्स पे नेट्रल नमबर्स कौन से होते हैं जब दुनिया में इंसान आए तो इंसान गिनना शुरू क्या मेरे पास यह चीज एक हैं दो हैं तीन हैं यह पांच हैं यह सब क्या होए यह हैं नेट्रल नमबर्स होए जो वन से शुरू हो वो नेट्रल न नमबर इसान जब भी आया दुनिया में तो उसने गिनना शुरू किया यह चीज एक यह दो तो यह बन से शुरू है जो तीन चार्ड और आगे चलते गए यह सब क्या है नेच्छरल नमबर तो यह हमारा हो गया नेच्छल नमबर से अभी दूसरे हॉल नमबर पर चलते हैं त जब जीरो नहीं था तो हम बड़े बड़े लिखने ही पाते हैं जब जीरो आया तो हम चोटे से चोटा भी लिख सकते हैं और नमबर बड़े से बड़े भी नमबर लिख सकते हैं जैसे कि हो गया थाउ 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 हंड्रेड हो गया यह भी जीरो नहीं होता तो हंड्रे न जिरो आने से यह मुंकिन हो जो जिरो से शुरू हो हो नमबर उन्हें हम बोलते हैं उन्हें जिए भी हमारा हो गया जिरो से शुरू हो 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 नमबर हैं कि आहते हैं इंविन नम्ब深क झापक क्या जो इन पर भी चलते हैं जो इज魔 है जो उन्हें भी सब्थाइन खोलート है तो इन पर और six eight ten 12 वगरा वगरा one three five seven nine eleven यह क्या है two four five six eight ten तो यह क्या है यह even numbers है and numbers कौने है one three five seven nine eleven यह सब और नमबर है अभी एक बाद जाद है even number वो जो two से divided हो ओन्ड नंबर वो जो टू से डिवाइन ना हो तो यह वीडियो यहां तक ही उमेंट काता हूं तो वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दोना मिलेंगे अगली वीडियो में तब तर के लिए बात आए